गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम क्या करेंगे Chapter 2 का जो लास्ट पार्ट है, पार्ट 4 विलयन, ठीक है, उसको आज समाप्त करना है और फिर कल हमें अगले चैप्टर को स्टार्ट करना है, ठीक है, चैप्टर नंबर 3, ठीक है। तो चलते हैं, कुछ खास टॉपिक यहाँ पे नहीं है, मतलब ज़्यादा, ज़्यादा टॉपिक आज नहीं लिया गया है, कम ही टॉपिक है। तो चलिए उन परिभाषाओं को हम पढ़, पढ़ लेंगे, लेकिन वो परिभाषाएं क्या हैं, इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ लेते हैं उन परिभाषाओं को, उन डिफिनीशन को पढ़ लेते हैं। तो पहला है हमारा हेनरी का नियम, ठीक है। हेनरी का जो नियम है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। हेनरी का नियम कई तरीके से होता है, तीन चार हेनरी की परिभाषा होती है, लेकिन हमने यहाँ पे केवल आपको दो ही परिभाषाएं लेके बताया, ठीक है। तो दो परिभाषाएं लेके आपको समझा दिया गया है। यहाँ पे परिभाषाएं तो हेनरी की तीन चार तरीके से बन जाती हैं, चार पांच तरीके से बन जाती हैं, ठीक है। तो पहली परिभाषा हम पहली डिफिनीशन इसकी पढ़ लेते हैं कि हेनरी की पहली डिफिनीशन क्या है। तो देखिए हेनरी का नियम होता है, इस नियम के अनुसार स्थिर ताप पर, किस ताप पर, स्थिर ताप पर, मतलब ताप जो हो वो स्थिर हो, रुका हुआ हो, ठीक है। तो स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में विलेयता, ठीक है। विलेयता का मतलब क्या होता है, सभी लोग जानते हो, विलेयता का मतलब क्या होता है, जो गोले, ठीक है। तो किसी गैस की द्रव में विलेयता, गैस जो किस में मिक्स हो जाए, द्रव में मिक्स हो जाए, ठीक है। तो किसी गैस की द्रव में विलेयता गैस के दाब के समानुपाती होता है, ठीक है। यहाँ पे दाब लिखा हुआ है, ठीक है, आप लोग लिख लीजिएगा, शायद यहाँ पे ऐड करने में नहीं आया है, ठीक है। तो दाब के समानुपाती होता है। तो डिफिनीशन हमारी क्या हुई कि इस नियम के अनुसार स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में विलेयता गैस के दाब के समानुपाती होती है, ठीक है। दाब को हम प्रेशर कहते हैं, पी से भी डिनोट करते हैं और पाई से भी डिनोट करते हैं, पर अधिकतर पी से डिनोट किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें हम तो समानुपाती होती है और किसके, स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में विलेयता, ठीक है। तो यहाँ पर हम मानेंगे घुली हुई जो गैस की मात्रा है उसे किससे डिनोट कर देंगे, तो उसे डिनोट करेंगे यम से। किससे डिनोट कर देते हैं, यम से। घुली हुई गैस की मात्रा को एम मान रहे हैं, ठीक है। तो एम से डिनोट करते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं यम प्रोपोर्शनल टू पी, मतलब यम समानुपाती पी के। जब यम समानुपाती पी के है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब यम समानुपाती पी के है तो हम यहाँ पे हटा देंगे इसको, बराबर मिलाएंगे तो ये आ जाएगा के पी। तो यम बराबर क्या हो जाएगा, के पी। तो यम यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यम हो जाएगी घुली हुई गैस की मात्रा, ठीक है, घुली हुई गैस की मात्रा। और पी क्या हो जाएगी, तो पी हो जाएगी साम्य पर गैस का दाब। पी क्या हो जाएगा, साम्य पर गैस का दाब। के जो होता है ये क्या होता है, तो ये समानुपाती स्थिरांक होता है, ठीक है। चलिए हेनरी का जो दो तीन नियम है वो भी पढ़ लेते हैं। मतलब हेनरी का दो दो तरीके से नियम यहाँ पे हमने आपको बता दिया है। पहला नियम उस तरह से भी होता है, इस तरह से भी होता है। देख लीजिए इस नियम को भी।
तो यहाँ पे हेनरी के नियम में क्या कहा गया है कि किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब, किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब उस विलयन में गैस के मोल अंश के समानुपाती होता है। इसे भी हेनरी का नियम कहते हैं। ऊपर पढ़ाया गया वो भी हेनरी का नियम है और यहाँ जो आपको पढ़ाया जा रहा है ये भी हेनरी का नियम है। यहाँ पे थोड़ा सा परिभाषा में चेंजिंग हुई है कि किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब उस विलयन में गैस के मोल अंश के समानुपाती होता है। इसे भी हम लोग हेनरी का नियम पढ़ते हैं और इसका प्रूफ भी देख लेते हैं। तो देखिए हमने मान लिया कि माना गैस का जो वाष्प दाब होगा वो P होगा और गैस के मोल का अंश जो होगा वो कैपिटल एक्स होगा। तो हेनरी के नियम अनुसार हमने इसको प्रोपोर्शनल में कर दिया, तो P proportional to X, क्योंकि मोल अंश के समानुपाती बोला गया है। ठीक है, मोल अंश हमने एक्स को मान लिया है, तो यहाँ पे करेंगे तो P proportional to K X, ठीक है, के एक्स जहाँ पे के क्या होगा तो के हो जाएगा हेनरी स्थिरांक, ठीक है। अब हेनरी स्थिरांक का जो सूत्र हो जाएगा उसको इस तरह से भी हम लिख सकते हैं, एक्स का अगर यहाँ पे मान निकालना चाहे तो आ जाएगा P बटे के आ जाएगा, आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बराबर चिन्ह लगा दीजिएगा, दो के शायद प्रोपोर्शनल का लग गया है, ठीक है, तो P अपान के, ठीक है, तो ये हमारा सूत्र हो गया हेनरी का। अब देखिए यहाँ पे लिखा क्या है, तो लिखा है इस सूत्र द्वारा हेनरी के स्थिरांक को व्यक्त किया जाता है। सूत्र के आधार पर अब बता सकते हैं कि दाब, जब दाब नियत हो तो उस स्थिति में गैस की द्रव में विलेयता का मान हेनरी के स्थिरांक के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात नियत दाब हेनरी के अधिक मान के लिए विलेयता कम होगी और नियत दाब पर हेनरी स्थिरांक के कम मान के लिए विलेयता अधिक होगी, ठीक है। नियत दाब हेनरी के अधिक मान के लिए विलेयता वहाँ पे कम होती है और जहाँ पे नियत दाब पर हेनरी स्थिरांक का कम मान होता है वहाँ पे विलेयता क्या होगी, अधिक होती है, ठीक है। अब देखिए हेनरी कुछ नियम की सीमाएँ भी पढ़ लेते हैं, पूछी जाती है हेनरी के नियम की सीमाएँ, तो पढ़िए हेनरी के नियम सीमाएँ क्या होती हैं। हेनरी का नियम सभी परिस्थितियों के लिए लागू नहीं होता है, अर्थात कुछ स्थितियाँ स्थितियाँ ऐसी होती हैं जहाँ हेनरी का नियम कार्य नहीं करता है या विफल विफल हो जाता है। जहाँ कुछ स्थितियाँ ऐसी भी होती हैं जहाँ पे हमारा जो हेनरी का नियम होता है वो कार्य नहीं करता है और विफल हो जाता है। पहला नियम क्या है जरा उसे पढ़ लीजिएगा। हेनरी का नियम बहुत निम्न ताप पर लागू नहीं होता है। हेनरी का जो हमारा नियम होता है वो जब कम ताप होता है, टेम्परेचर जब हमारा कम होता है तो वहाँ पे इसका नियम लागू नहीं होता है। दूसरी कंडीशन, दूसरा नंबर जो क्या कह रहा है कि दाब का मान बहुत अधिक होने पर, जब अगर दाब का प्रेशर का मान जो है वैल्यू उसकी अधिक हो जाती है तो वहाँ पे भी जो कार्य नहीं करता है, ये हेनरी का नियम वहाँ पे भी कार्य नहीं करता है। तो ये हमारा दूसरा नियम हो गया। तीसरा नियम को पढ़ लेते हैं। तीसरा नियम क्या कह रहा है, तो तीसरा नियम कह रहा है कि यह नियम तभी लागू होता है जब गैस की विलेयता का मान विलायक में बहुत कम होता है। मतलब इसका ये कंडीशन तभी लागू हो सकती है जब गैस की विलेयता का जो मान होगा वह विलायक, विलायक जानते हो आप, जल, जल से बहुत कम होता है, या भी और कुछ विलायक हो जाते हैं, बेंजीन भी होता है विलायक, ठीक है, तो विलायक से बहुत कम होता है, तब ये नियम लागू हो सकता है, ठीक है। चौथी कंडीशन इसकी पढ़ लेते हैं। चौथी कंडीशन इसकी क्या है कि पानी में ammonia N H three, N H three को बोलते हैं अमोनिया, और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को क्या बोलते हैं, H C L, H C L को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। तो पानी में अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल गैसों की विलेयता पर हेनरी का नियम बिल्कुल लागू नहीं होता है। क्यों नहीं लागू, लागू होता है यहाँ पे, क्योंकि थोड़ा सा गलत लिख गया है, ठीक है, तो क्योंकि सही कर लीजिएगा, क्योंकि अमोनिया गैस पानी के साथ क्रिया करके यौगिक बना लेती है और दूसरी तरफ एच सी एल पानी में आयनित तो हो जाती है, मतलब टूट जाती है, एच पॉजिटिव और सी एल पॉजिटिव में जब ये जल के साथ क्रिया करती है तो ये टूट जाती है, आयनित हो जाती है, ठीक है, पॉजिटिव निगेटिव के पास इस तरह से आयनित हो जाती है। तो इस कंडीशन पे भी क्या होता है, हेनरी का नियम लागू नहीं होता इन दोनों पे। तो ये कुल चार सीमाएं थी जो आपको बता दी गई हैं, ठीक है। चलिए आपको जो क्वेश्चन अगला है, अगली पर डिफिनीशन है उसको पढ़ते हैं। अगली डिफिनीशन हमारी क्या है, अगली डिफिनीशन हमारी है वान हाफ कारक या गुणांक। इसको आई से डिनोट करते हैं। अब इसको क्या कहते हैं, इसका परिभाषा डिफिनीशन क्या होगी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट परिभाषा है, काफ़ी पूछी जाती है। तो किसी अणुसंख्य गुणधर्म के प्रायोगिक मान, किसी अणुसंख्य गुणधर्म के प्रायोगिक मान तथा सामान्य मान, ठीक है, किसी अणुसंख्य गुणधर्म के प्रायोगिक मान जो प्रयोग करके निकाला गया हो और समान मान, उन दोनों के ही अनुपात को क्या बोलते हैं, वान हाफ कारक या गुणांक कहते हैं। इसे आई से डिनोट करते हैं, स्मॉल आई से। तो इसका सूत्र क्या बन जाएगा, वान हाफ गुणांक आई बराबर किसी अणुसंख्य गुणधर्म का प्रायोगिक मान बटे उसी अणुसंख्य गुणधर्म का सामान्य मान, ठीक है। तो इसकी डिफिनीशन एकदम छोटी सी है, किसी अणुसंख्य गुणधर्म के प्रायोगिक मान तथा सामान्य मान के अनुपात को ही क्या बोलते हैं, वान हाफ कारक या गुणांक आई कहते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें भी कुछ कंडीशन है कि ये किसमें किसमें लागू होता है। तो देखिए यहाँ पे जब आई का मान जो होगा वो एक से क्या होगा, बड़ा होगा। जब आई का मान मतलब वान हाफ कारक या गुणांक का मान एक से बड़ा बड़ा होगा तो ये विद्युत अपघट्य के लिए कार्य करता है। ये किसके लिए कार्य करता है, विद्युत अपघट्य के लिए कार्य करता है, ठीक है, की तरह कार्य करता है या मान ले।
ठीक है, और जब आई का मान क्या होगा, एक से, ठीक है, जब आई का मान एक से छोटा होगा, ठीक है, जब आई का मान क्या होगा, एक से बड़ा होगा, एक छोटा होगा, ठीक है, तो विद्युत अपघट्य के लिए कार्य करेगा। और जब आई का आई छोटी होगी मतलब एक, ठीक है, तो आई का एक का मान बड़ा होगा और आई छोटा होगा। जब आई की वैल्यू एक से छोटी होगी, आई की जो वैल्यू होगी या वांट हॉफ गुणक की जो वैल्यू होगी वो एक से छोटी होगी, तो ये विलयन में संगुणित हो जाएँगे, ठीक है, तो ये विलयन में क्या होगा, संगुणित हो जाए। तो विलयन में संगुणित होने वाले पदार्थों के लिए ये कंडीशन होती है कि जब आई का मान क्या होगा, एक से छोटा होगा, तो विलयन में संगुणन होगा, ठीक है। अब देखिए चौथी, तीसरी कंडीशन क्या है, जब आई का मान जो वांट हाफ गुणन का मान है, गुणांक का मान है, वो एक के बराबर होगा तो ये विद्युत अन अपघट्टों के लिए लागू होगा। किसके लिए लागू होगा, विद्युत अन अपघट्टों के लिए लागू हुआ होगा, ठीक है। तो ये टोटल तीन कंडीशन थी हमारी वांट हाफ गुणक की, ठीक है, इनको लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये तो था हमारा वांट हाफ गुणक नियम। अगली डिफिनीशन थोड़ी सी छोटी सी है, उसको भी पढ़ लेते हैं। परासरणी गुणांक क्या होता है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। परासरणी गुणांक क्या होता है, तो परासरणी गुणांक से तात्पर्य विलायक का राउल्ट के नियमानुसार आदर्श व्यवहार से विचलन की मात्रा है, ठीक है। परासरणी गुणांक से तात्पर्य विलायक का राउल्ट के नियमानुसार आदर्श व्यवहार से विचलन की मात्रा है। परासरणी गुणांक मोललता पर निर्भर करता है। परासरणी गुणांक क्या करता है, मोललता पर निर्भर करता है। तो ये छोटी सी डिफिनीशन थी परासरणी गुणांक की। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमारे पास है अपसामान्य अणुसंख्य गुण धर्म, ठीक है। मतलब इस तरह से ये क्वेश्चन आ जाता है कि अपसामान्य अणुसंख्य गुण क्या होता है, तो इसे सामान्य अणुसंख्य गुणधर्म भी बोलते हैं या केवल भी कह देते हैं अणुसंख्य गुणधर्म, ठीक है। तो चाहे अपसामान्य, अगर अप लगा दिया तो आप लोग सोचोगे कि शायद दूसरी डिफिनीशन, लेकिन उसे ही कहते हैं अपसामान्य अणुसंख्य गुण धर्म या गुण अणुसंख्य गुण धर्म या सामान्य अणुसंख्य गुण धर्म, ठीक है। तो इसकी डिफिनीशन भी पढ़ लेते हैं कि सामान्य अणुसंख्य गुणधर्म क्या होता है। तो सामान्य अणुसंख्य गुणधर्म, अणुसंख्य गुणधर्म तनु विलयनों के वे भौतिक गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित कणों की संख्या अर्थात मात्रा पर निर्भर करते हैं, लेकिन उनके आकार तथा प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है। तो क्या कह रहा है, तनु विलयनों के वे भौतिक गुण जो विलयन में उपस्थित कणों की संख्या उसकी मात्रा पर तो निर्भर करते हैं, लेकिन उनके आकार और प्रकृति पर निर्भर नहीं करते हैं। यह ऐसा गुण क्या कहलाता है, तो ऐसा गुण कहलाता है अणुसंख्य गुणधर्म, ठीक है।
दूसरे शब्दों में अगर हम इसको कहना चाहें तो दूसरे शब्दों में विलयन के वे गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित होते हैं या विलयन में कुल कणों की संख्या तथा विलेय के कणों की संख्या के अनुपात पर निर्भर करते हैं। अगर दूसरे शब्दों में इसकी डिफिनीशन पढ़ना चाहेंगे तो विलयन के वे गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित कुल कणों की संख्या तथा विलेय के कणों की संख्या के अनुपात पर निर्भर करते हैं और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, गुणधर्म, अणुसंख्य गुणधर्म। तो इसकी दो डिफिनीशन दी गई हैं, ठीक है। पहली डिफिनीशन यहाँ तक है, ठीक है, आपको ये अच्छी लगे आप ये याद कर लो, या दूसरी डिफिनीशन यहाँ से है, ठीक है। ये दोनों डिफिनीशन है किसकी, अणुसंख्य गुणधर्म की। अब उदाहरण हमने अणुसंख्य गुणधर्म आपको पढ़ाया था, वहाँ पे चार थे, कौन कौन से था, क्वथनांक का उन्नयन था, हिमांक का अवनमन था, और परासरण दाब था, और पहला हमारा कौन सा था, ठीक है, तो पहला हमारा क्या था, राउल्ट का नियम था, या मतलब वाष्प दाब का नियम था, राउल्ट का नियम नहीं, वाष्प दाब का अवनमन, ठीक है। ये चार हमारे अणुसंख्य गुणधर्म थे। तो उदाहरण में देखिए दिया है परासरण दाब अणुसंख्य गुणधर्म है, क्योंकि एक उदाहरण यहाँ पे देना था, क्योंकि यह विलयन में उपस्थित अणुओं आयनों की संख्या पर निर्भर करता है और उनकी प्रकृति पर नहीं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने एक चीज पढ़ा था पिछली क्लास में, क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था क्वथनांक का उन्नयन, यही तो पढ़ा था, इसका सवाल भी किया था, क्वथनांक का उन्नयन, ठीक है, ये क्वथनांक का उन्नयन होगा। अगर यहीं पे हमसे पूछ लिया जाए क्वेश्चन, डिफिनीशन पूछी जाए कि मोलल उन्नयन स्थिरांक की डिफिनीशन बताइए, उन्नयन स्थिरांक की डिफिनीशन बताइए, ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, क्योंकि इस तरह से भी बहुत बार पूछी गई है डिफिनीशन, ठीक है। तो क्वथनांक के उन्नयन को ही, शायद हमने वहां पे नहीं बताया था, क्वथनांक के उन्नयन को ही क्या बोलते हैं, मोलल उन्नयन स्थिरांक बोलते हैं। क्वथनांक के उन्नयन को ही मोलल उन्नयन स्थिरांक कहते हैं, ठीक है। तो क्वथनांक के उन्नयन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, मोलल उन्नयन स्थिरांक, ठीक है। आगे चलते हैं, तो आगे हमारा है, हमने पढ़ा था हिमांक का अवनमन, क्या पढ़ा था, हिमांक का अवनमन, यही तो पढ़ा था, हिमांक का अवनमन। हिमांक का अवनमन जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं मोलल, ठीक है, अवनमन, मोलल अवनमन स्थिरांक, स्थिरांक, मोलल अवनमन स्थिरांक, ठीक है, मोलल अवनमन स्थिरांक को किसको बोलते हैं, तो हिमांक के अवनमन को बोलते हैं। तो डिफिनीशन इस तरह से भी पूछी जाती है कि हिमांक का अवनमन पूछेगा तो आपको पता ही लिखवा दिया गया, लेकिन मोलल अवनमन स्थिरांक किसको कहते हैं, तो इसको कहते हैं हिमांक का अवनमन। अगर पूछे मोलल उन्नयन किसे बोलते हैं, तो वो बोलते हैं क्वथनांक के उन्नयन को, ठीक है। तो ये डिफिनीशन आपको ऊपर लिखा दी गई है, अगर इस तरह से पूछी जाए तो भी आप जवाब दे सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे दूसरी हमारी जो इम्पोर्टेंट डिफिनीशन है, बस इसी के बाद हमारा जो आज की क्लास होगी वो फिनिश हो जाएगी। कल अगले चैप्टर से मिलेंगे, तो कल अगले चैप्टर का स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो देखिए आदर्श और अनादर्श विलयन क्या होता है, इसको भी पढ़ लेते हैं। तो छोटी सी डिफिनीशन, आदर्श और अनादर्श विलयन क्या होता है, तो देखिए क्या लिखा हुआ है, आदर्श और अनादर्श विलयनों का वर्णन नीचे दिया गया है। आदर्श विलयन क्या होते हैं, तो आदर्श विलयन वे विलयन जो सांद्रता व ताप की विभिन्न परासों में, ठीक है, सांद्रता और ताप दोनों, ठीक है, सांद्रता और ताप की विभिन्न परासों में, परासों का मतलब क्या होता है, विभिन्न परासों में, विभिन्न टेम्परेचर में, ठीक है, जो होता है, तो राउल्ट के नियम का पालन करते हैं। राउल्ट के नियम का क्या करते हैं, पालन करते हैं, चाहे जो भी कंडीशन हो, ये क्या करते हैं, जो आदर्श विलयन होते हैं ये राउल्ट के नियम का पालन करते हैं, आदर्श विलयन कहलाते हैं। इसलिए ये क्या कहलाते हैं, आदर्श विलयन। इन विलयनों के लिए डेल्टा एच मिश्रण बराबर जीरो होता है और डेल्टा वी मिश्रण बराबर भी जीरो होता है और डेल्टा एस मिश्रण जो होता है उसका मान जीरो से बड़ा होता है, ठीक है। देखिए आगे चलते हैं, तो आगे हमारा क्या है उसको पढ़ लेते हैं। आगे है हमारा अनादर्श विलयन क्या होते हैं, तो अनादर्श विलयन वे होते हैं, अनादर्श विलयन वे होते हैं वे विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते, ठीक है। आगे शायद नहीं लिखा है, इधर नहीं आएगी तो लिख लीजिएगा, नहीं करते हैं, ठीक है। वे विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते हैं अनादर्श विलयन कहलाते हैं। इन विलयनों के लिए P A not equal to P B, ठीक है, not equal to P B, ठीक है, P A not equal to P B, इस तरह से भी लिख सकते हैं, या हम इस तरह से एस लिख सकते हैं, एक मिनट, पी ए, ठीक है, not equal to P naught A into X A, ठीक है, ये बोलते हैं, लिख सकते हैं, इधर यही लिखा है, ठीक है। और पी बी बराबर not equal to P naught B into X B. Delta H मिश्रण नॉट इक्वल टू ज़ीरो के और डेल्टा वी मिश्रण भी नॉट इक्वल ज़ीरो होता है। तो ये है अनादर्श, आदर्श और आदर्श विलयन। इन दोनों की डेफिनेशन बिल्कुल छोटी है, एक जो राउल्ट के नियम का पालन करता है और दूसरा राउल्ट के विलयन का पालन नहीं करता है, ठीक है। तो इन दोनों को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। ये आज का आपका चैप्टर नंबर टू जो था वो समाप्त होता है, कल आपका स्टार्ट हो जाएगा चैप्टर थ्री।